लेकिन यह जान लिगे जब भी महागडवन की सरकार बनेगी तो कॉंग्रेस के नेत्रित में ही सरकार बनेगी यह निशित है यह सारे नेता कल रात में ही आ गए है अभी आए नहीं है लेकिन कल ही आ गए है क्या इतना हुजूम उनके पास है या हुजूम सिर्फ कॉंग्रेस पाटी के पास है समूचे हिंदुस्तान में अगर लड़ सकती है तो वह सिर्फ कॉंग्रेस पाटी ही लड़ सकती है नमश्कार मैं उसाने राज पांडे और आप देख रहे हैं देशवा नियूज आस ते जुन है यानि विबक्षी एकता की बैठक है बिहार में पतना में और और स्वागत तो ऐसा है कि यह लाखों जमता है वहां से एरपोर्ट से लेके आपको सदाकत आस्रम तक जमा है और आपके सामने यह जो हुजूम देख रहे हैं यहीं पर कम से कम छो हजार करता हम लोग यहां खाड़ा है तो ऐसे ऐसे पांच पांच छेचे हजार का जथा प और पर देख ठो रही है उसका नित्रुतThe Congress Party ही करेगा और लोग कहते हैं कि सका परधान मंत्री कौन होगा परधान मंत्री कौन होगा हम लोग को Congress को परधन मंत्री से मत्लब नहीं है अगर जो राहुल गांधी को परधान मंत्री बनना रहता तो उसका यूपी आओ में भी गांधी चेहरा के लिए परेशान नहीं है लेकिन यह जान लिए जब भी महागडवन की सरकार बनेगी तो कॉंग्रेस के नेत्रित में ही सरकार बनेगी यह निशित है पूरा पटना पटा हुआ है और यह दिखाता है कि कंग्रेस का लोगों के परती यह लोगों का कंग्रेस के परती बहुत विश्वास बढ़ा है और इसमें राहुल जी का भारत जोड़ों जातरा से लेकिस्टीश का फेक्टर एक साथ है और आप तो देखने की चीज़े आप लोग तो खुद कवर कर रहे हैं पूरा पटना को लग भी रहा होगा पूरा पटना पटा हुआ है पोस्टर से बैंडर से अब यहीं तो बात है उनके पास एक है हमारे पास हजारों है एक चीज इस पर मैं यह कहना चाहरा हूँ आपने एक सवाल किया कि केजरी वा या फलना बावु ममता जी आए आप यह देख लिजिए सारे नेता कल रात में ही आगए है अभी आए नहीं है लेकिन कल ही आगए है क्या एतना हुजूम उनके पास है यह हुजूम सिर्फ कॉं लड़ सकती है ठीक है भोट ला सकते हैं यह हम नहीं कहते हैं लेकिन वह यह हुजूम यह सब का या सिर्फ और भी लोग हैं लोग उनलों से भी बात करते हैं अब पताई कैसे तयारी चल रही है जन्दा कितने हैं बहुत बढ़िया तैयारी है तिषजो के स्वागत लिए लग्मेद निकलने वाला है अब जाएंगा है यहां से देख लिए पीछे तक क्लिए यहां पुरी बड़ी लगेए हुजो मिक्नला हुआ है देख सकते हैं कि पुलिस की गाडी और यह रहा हुआ चुक्ए है सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए